क्या आपको पता है कि आपने कितने सारे कंपनीज के साथ आपका personal information शेयर करके रखा है? I was surprise जब मैंने देखा कि मैंने 100 कंपनीज के साथ मेरा personal data जो है वो शेयर करके रखा है। अगर आपको भी जानना है तो ये वीडियो पूरा देखो, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि आप भी कैसे जान पाओगे आपने कितने सारे कंपनीज के साथ इतने दिन तक आपका पूरा personal data आपने शेयर करके रखा है। तो चलिए आपको दिखाते हैं कि कैसे आप इसको जान सकते हो। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या करना है आपको। आप पहले गूगल में जाइए और फिर ये आप सर्च कर लीजिए सेमाइन ऐप डॉट कॉम। उसको सर्च करने के बाद पहला ही जो ऑप्शन मिलेगा आपको, यहाँ पे आप क्लिक कीजिए न्यू होम। यहाँ पे जाके आपको गेट स्टार्टेड देके साइन अप करना पड़ेगा आपका जो प्राइमरी जीमेल आईडी है उससे। मैंने ऑलरेडी साइन अप कर लिया है तो मैं अभी साइन इन करूँगा। तो यहाँ पे साइन इन में दे रहा हूँ, आप साइन अप करके साइन इन करना। फिर यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो कि hundred companies holding your data were found in your footprint. यहाँ पे आप देख सकते हो कि 100 कंपनीज के पास मेरा data है। तो अभी देखते हैं कि कौन से कौन से कंपनीज के पास मेरा data है। तो सी व्हिच कंपनीज यहाँ पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे आप देख सकते हो कि कितने सारे कंपनीज के पास मेरा personal data मैंने शेयर करके रखा है और मुझे पता भी नहीं है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि कितने सारे कंपनीज हैं, भाई लाइन लगी है यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हो। और, और अच्छी बात यह है कि आप चाहते हो कि उस कंपनी के पास आपका data ना रहे तो आप रिक्लेम कर सकते हो। जैसे कि इवांटो से मैं रिक्लेम करना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं रिक्लेम करूँगा, फिर मैं यहाँ पे रिक्लेम कर दूँगा, सेंड रिक्वेस्ट कर दूँगा। ये reclaim can take a few days to send as we are processing it, you can cancel it any time. लेकिन मुझे नहीं कैंसिल करना है तो यहाँ पे अभी के लिए मैं नॉट नाउ दे रहा हूँ। तो कुछ दिन में मेरा जो personal data है उस कंपनी से हट जाएगा। तो ऐसे ऐसे जो भी कंपनी के साथ आप शेयर नहीं करना चाहते हो आपका personal data, तो वहाँ पे आप रिक्लेम कर दो तो सारा data आपके पास आ जाएगा उनसे। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इस चैनल में मैं बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाता हूँ और अनबॉक्सिंग भी करता हूँ बहुत सारा। तो आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं और मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.